नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राहुल राय और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel physics by Rai sir. हम बात करें मोशन इन प्लेन के टॉप क्वेश्चंस के बारे में, तो आइए क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 63 में क्या बोला गया कि in the given figure the angle of inclination of the inclined plane is 30 degree. ठीक है, a particle is projected with velocity v from height h. ठीक है, find the horizontal velocity v so that the particle hit the inclined plane perpendicularly, है ना। तो यहाँ पे क्या बोला गया हमसे कि सपोज मान लो अगर यहाँ पर हमसे बोला गया है कि ये velocity जो है ये वी नॉट है। अब अगर इसके लिए बात करें अपन कि यहाँ पर अगर ये जो गिर रहा है वो कितने एंगल पर गिर रहा है बेटा, 90 डिग्री पर गिर रहा है यहाँ पे ऐसा, ठीक। तो मैं कुछ इसको इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ यहाँ पे कि मैं इस इन प्लेन के inclined plane के पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है, है ना। ये ए पॉइंट हो गया मेरा, तो ये मैंने ए पॉइंट बनाया। यहाँ पर अगर velocity की बात करें, ये जो हो गया, ये दोनों के बीच में एंगल कितना होगा, 30 डिग्री, क्योंकि ये जो इंक्लाइन है उसका एंगल कितना है, 30 डिग्री, ठीक। तो ये जो है ये वी नॉट है, तो ये आएगा बेटा वी नॉट कॉस 30 डिग्री, ठीक। जब बॉल यहाँ पर टकराएगी, है ना, ऐसा मान लेते हैं अपन कि जब यहाँ टकराएगी तो ये एंगल 90 डिग्री होगा, तो इस केस में ये जो हॉरिजॉन्टल velocity होगी वो क्या हो जाएगी आपकी, जीरो हो जाएगी। तो वी इन हॉरिजॉन्टल यहाँ पे इस प्लेन के पैरेलल जो होगी वो जीरो हो जाएगी फाइनल, ठीक है, ये वाला, ठीक। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि भाई डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, तो अगर यहाँ पे अपन क्लियर देखें कि ये एच है और अगर इस तरीके से ये 60 डिग्री है, यहाँ पे अपन ने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ये 30, तो ये एच, तो ये हो जाएगा बेटा एच कॉस 30 डिग्री, ठीक। वहीं अगर मैं जी एक्सेलरेशन के लिए बात करूँ तो जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, और इस तरीके से अगर अपन बात करें उसके कंपोनेंट्स अगर लेंगे हम यहाँ पे, तो ये एंगल बेटा 30 डिग्री आएगा हमारा, क्योंकि अगर यहाँ से ये एंगल 30 डिग्री है तो ये 60 डिग्री होगा, और परपेंडिकुलर की बात करेंगे तो ये 30 डिग्री आएगा, ठीक है। तो ये अगर जी है तो ये हो जाएगा g cos theta cos 30 degree, और ये हो जाएगा बेटा जी साइन 30 डिग्री। तो यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल में अभी एक्सेलरेशन लगेगा वो लगेगा आपका इस तरीके से जी साइन 30 डिग्री, ठीक। अब इसको अपन सॉल्व करते हैं तो किस तरीके से सॉल्व करेंगे कि ये हो गई फाइनल velocity, ये इनिशियल velocity और ये एक्सेलरेशन, ठीक। तो यहाँ पर अगर इक्वेशन ऑफ मोशन फर्स्ट लगाएँ तो फाइनल velocity जो कि जीरो हो जाएगी, तो v equals to zero equals to v naught cos 30 degree into time of flight मान लेते हैं t माइनस, है ना, क्योंकि एक्सेलरेशन अपोजिट डायरेक्शन में माइनस जी माइनस जी और साइन 30 डिग्री, है ना, minus g sine 30 degree into T, ठीक है। एक सेकेंड, अपन ने थोड़ा मिस्टेक कर दिया, यहाँ पे टी नहीं आएगा, V equals to U minus G T हो जाएगा, है ना? ये जी एक्सेलरेशन की जगह हो गया अपना, ठीक? तो यहाँ से टी इक्वल्स टू जो वैल्यू आएगी वो क्या वैल्यू आ जाएगी बेटा अपने पास में कि V naught cos thirty degree upon g sine thirty degree. अब ये कॉस अपॉन साइन वगैरह अपन ये सब बाद में कर सकते हैं। तो इक्वेशन वन बन गई हमारे यहाँ पे, ठीक। अब हाइट के फॉर्मेट में अगर अपन बात करें डिस्प्लेसमेंट की फॉर्मेट में, तो क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट की यहाँ से ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा है तो डिस्प्लेसमेंट भी नीचे, ठीक। ये जो एक्सेलरेशन है वो भी ऐसे जी कॉस थर्टी डिग्री, ये भी सेम डायरेक्शन में, और जो velocity है वो भी क्या हो जाएगा यहाँ पे अपनी वी नॉट साइन, क्या होगा यहाँ पे V naught sine thirty degree, है ना, वो भी नीचे आएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि h cos thirty degree equals to V naught sine thirty degree into T minus, minus नहीं, यहाँ पे प्लस ही आएगा क्योंकि सेम डायरेक्शन है, जी और cos thirty degree into T square, ठीक। अब टी वन की वैल्यू हमको यहाँ से मिल जाएगी फर्स्ट इक्वेशन से, और ये हो गई हमारी टी सेकेंड इक्वेशन। तो जब हम यहाँ पे बात करेंगे बेटा और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी उस <clears throat> जो वैल्यू हमारे पास आएगी वी नोट की, वो वी नोट की वैल्यू होगी फोर मीटर पर सेकेंड। ये इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, मैं सॉल्व कर देता लेकिन ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होगा अपना, तो आप लोग इसको ज़रूर सॉल्व करें और सारे क्वेश्चंस पहले आप खुद से ट्राई करें, नहीं होते तो आप वीडियो देखें। अगर आपको पसंद आ रहा है, अच्छा लग रहा है, और भी आप चाहते हैं कि अलग-अलग टॉपिक्स के भी वीडियोस बनने चाहिए, अच्छे क्वेश्चंस आपको मिलने चाहिए, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि कर भला तो हो भला।